हेलो बच्चों, कैसे हैं आप। आज मैं आपको इस वीडियो में 6 नवंबर 2020 की नाइन्थ क्लास के मैथ सब्जेक्ट की जो worksheet है हमारे पास worksheet नंबर 52, ये मैं आपको इसमें सॉल्व कराऊंगी। ओके, और इस worksheet का कॉन्सेप्ट है हमारे पास क्वाड्रिलेटरल्स का। जो क्वाड्रिलेटरल है ये हमारे पास चैप्टर नंबर 8 से है। क्लियर बच्चे? तो क्वाड्रिलेटरल क्या होता है? So you know that a four sided closed figure is called a quadrilateral. यानी कि अगर हमारे पास क्या हो, फोर साइड्स हो और वो भी क्या करे, क्लोज्ड आपके पास एक फिगर बनाए लाइक this, तो ये जो आपके पास फिगर होती है इसे आप क्या कहते हैं, क्वाड्रिलेटरल कहते हैं। क्लियर? अब क्वाड्रिलेटरल के बाद नेक्स्ट कॉन्सेप्ट हमारे पास आता है क्या कि a quadrilateral having both the pairs of opposite sides equal and parallel like this. अगर हम यहाँ पर ये जो क्वाड्रिलेटरल ले लेते हैं, इसको नेम दे देते हैं A B and C D. So what we are saying, opposite sides, okay, pairs of opposite side. तो आप यहाँ पर देखो अपोजिट साइड कौन सी है, ये जो ए बी साइड है इसके अपोजिट कौन सी साइड है आपके पास, सी डी साइड है। सो ये दोनों कैसी होनी चाहिए, दे मस्ट बी इक्वल। ये दोनों एक दूसरे के इक्वल भी होनी चाहिए एंड एक दूसरे के पैरेलल भी होनी चाहिए। अगर आपके पास एक ये कॉन्सेप्ट हो and if other two sides, ये देखिए ए डी और ये वाली कौन सी है, B C. So if you are saying that A D is equal to B C and A D is parallel to B C, तो अगर हमारे पास ये वाला जो कॉन्सेप्ट होता है then हम वहाँ पे कहते हैं कि जो क्वाड्रिलेटरल होता है वो हमारे पास क्या होता है, एक पैरेललोग्राम होता है। क्लियर? सो पैरेललोग्राम का आपके पास बेसिक कॉन्सेप्ट क्या हुआ कि opposite sides are equal and parallel in a parallelogram. Clear? So let us understand the proof of a theorem about parallelogram. Parallelogram पर बेस्ड हम यहाँ पे जो थ्योरम है वो ले लेते हैं। ये जो थ्योरम है हमारे पास, हमारे जो बुक है एन सी ई आर टी की बुक, उसका आपका थ्योरम नंबर 8.1 है। सो स्टेटमेंट क्या है इस थ्योरम का, a diagonal of a parallelogram, diagonal of a parallelogram, clear, divides it into two congruent triangle. ये डिवाइड करता है इसको किसमें, टू कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स में। तो हम यहाँ पर ये कॉन्सेप्ट देखते हैं कि क्या है। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले एक पैरेललोग्राम सपोज करना होगा। So let A B C D be a parallelogram. ये हमने एक पैरेललोग्राम लिया है, ये वाला। Clear? And A C be its diagonal. तो ए सी ये है और ये क्या है, डायगोनल है। Now observe that the diagonal A C divides parallelogram A B C D into two triangles and these are, ये आपके पास जो अपर ट्रायंगल है that is triangle C D A और जो आपके पास लोअर ट्रायंगल है that is triangle A B C. तो हमारे पास दो ट्रायंगल है, triangle A B C and triangle C D A. Now what we have to prove, we have to prove that these triangles are congruent. हमें इन दोनों ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है। दैट मीन्स इनके सारे के सारे एंगल्स इक्वल होने चाहिए और साथ साथ में इनकी जितनी भी साइड्स हैं वो म्यूचुअली कैसी होनी चाहिए, इक्वली होनी चाहिए।
तो जब ये हमारे पास यहाँ पे प्रूव हो जाएगा तो हम यहाँ पर कह पाएंगे कि हमारे पास जो ट्रायंगल है वो दोनों कैसे हो जाते हैं, कॉन्ग्रेंट हो जाते हैं। क्लियर? तो अब हम यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट लेते हैं in triangle A B C and C D A, तो हम यहाँ पे देखते हैं कि ये जो भी हमारे पास ट्रायंगल है, ट्रायंगल ए बी सी जो हमारे पास ये लोअर ट्रायंगल है और ये अपर ट्रायंगल, ठीक है। तो लोअर ट्रायंगल में हम यहाँ पर देखते हैं एक कॉन्सेप्ट क्या कि angle B C A, clear. देखो बच्चा, एंगल बी सी ए कौन सा है, बी सी ए, यहाँ से आपके पास इस तरीके से एंगल बन रहा है and that's angle number 6। और ऐसे ही यहाँ पर हम देखें तो ये वाला angle that is angle 5 D A C, तो ये जो दोनों एंगल्स हैं आपके पास यहाँ पे कैसे हैं, इक्वल है। Why? Because these are pair of alternate angles. देखो बच्चा, आपके पास ऐसे ये जेड बन रहा है, बन रहा है ना, और जेड बन रहा है तो ये वाले जो दोनों एंगल्स हैं आपके पास कैसे होंगे, इक्वल होंगे। वाई? Because हम यहाँ पर इसको ऐसे ट्रीट कर रहे हैं कि ए बी जो है, ए डी जो है वो क्या है, बी सी के पैरेलल है। क्लियर? और ये वाली जो लाइन है हमारे पास ये क्या कर रही है, इन दोनों को इंटरसेक्ट कर रही है। So it is transversal line, ये हमारे पास ट्रांसवर्सल है और ये कौन सी है, ए सी है। ओके, और जो बाकी के अदर हैं ये दोनों हमारे पास कैसी हैं, पैरेलल हैं। तो यहाँ पे ये क्या बनाते हैं, these forms Z, Z means alternate angle का पेयर यहाँ पे ऐसे ही बन जाता है। क्लियर? तो जब आपके पास इस तरह से एंगल बनता है तो आप उसको बोलते हैं कि ये इक्वल है। सो सिमिलरली अगर अब हम यहाँ पर दूसरा कॉन्सेप्ट लें, दूसरा किसका, एंगल 3 एंड 4 का। देखो एंगल 5 और 6 इक्वल है तो एंगल 3 आपके पास ये वाला एंगल, एंगल 4 ये वाला, तो 3 का जो नेम है वो क्या है, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है B A C, okay, angle B A C and angle 4 ये क्या है हमारे पास, that is D C A. तो ये देखिए ये भी आपके पास क्या बन रहा है ऐसे, ये भी आपके पास Z बन रहा है और Z में जो आपके पास ये एंगल बनते हैं, ये वाला एंगल आपके पास, ओके, और एक ये वाला एंगल, और इन दोनों जो एंगल आपके पास बन रहे हैं इनकी वैल्यूज़ कैसी होंगी, इक्वल होंगी इस Z के अंदर। सो आप यहाँ पर मेंशन करेंगे angle 3 is equal to angle 4। और उसके बाद जो मेन कॉन्सेप्ट है क्या कि ये जो ए सी डायगोनल है, ये ए सी तो इस वाले अपर वाले ट्रायंगल में भी है और लोअर में भी है। So A C is equal to C A and that is common side. ये आपके पास तीन फैक्टर्स हो गए, क्या, फर्स्ट एंगल, सेकेंड एंगल, ठीक है, एंगल is for ए और यहाँ पे भी ए, और ये जो थर्ड है ये किसका, साइड का। तो हम यहाँ पर देख पा रहे हैं कि हम दो एंगल्स यूज़ कर रहे हैं और एक side. So by A S A rule angle Triangle A B C is congruent to triangle C D A, ये दोनों कैसे हैं, कॉन्ग्रुएंट है। क्लियर हुआ? तो अब हम यहाँ पर नेक्स्ट कॉन्सेप्ट क्या करते हैं, ये जो भी हमने यहाँ पे कॉन्सेप्ट लिया है इस कॉन्सेप्ट को हम एक एक्टिविटी के थ्रू और अच्छे से क्लियर करते हैं। तो इस एक्टिविटी में हमारे पास कॉन्सेप्ट क्या है, cut out a parallelogram from a sheet of paper. आपको क्या करना है, एक पैरेललोग्राम जो है वो यहाँ पे क्या करना है, कट करना है। क्लियर? तो चलिए सबसे पहले एक पैरेललोग्राम जो है उसको कट करते हैं, लाइक this. ये लीजिए, हम यहाँ पे एक पैरेललोग्राम कट कर लेते हैं। Okay, and cut it along a diagonal. अब यहाँ पे क्या करते हैं, ये जो हमने बनाया पैरेललोग्राम इसको डायगोनल के थ्रू ऐसे कट करते हैं, मतलब इसे यहाँ से बिल्कुल मिडिल से कट कर देते हैं। तो हम देख पा रहे हैं कि एक ये वाला ट्रायंगल हमारे पास मिल जाता है और एक ये वाला ट्रायंगल मिल जाता है। Okay, so we obtain two triangles. यहाँ पे हमारे पास दो ट्रायंगल्स हमें ऑब्जर्व होते हैं। What can you say about these triangles? Place one triangle over the other. अब हम एक काम करते हैं, इसको नेम दे देते हैं वन और इसको टू, और इस वन वाले ट्रायंगल को यहाँ से पिक करके हम इस सेकंड के ऊपर रखते हैं। ठीक है, अगर आप इसको सेकंड के ऊपर रखते हो फिर क्या होता है, ये बिल्कुल एज it is यहाँ से आपने उठाया और अब आपने क्या किया, यहाँ पे पिक इसको प्लेस कर दिया। तो हम ये देख पा रहे हैं कि जो एंगल, जो ट्रायंगल हमारे पास टू था, हमने इसके ऊपर जब वन वाला रखा तो इस तरीके से उसने सेकेंड वाले ट्रायंगल को कवर कर लिया है। ओके, तो जब ये कवर कर लेता है तो हम यहाँ पर ऑब्जर्व कर पाते हैं क्या कि ये जो दोनों ट्रायंगल्स हैं वो बिल्कुल सेम साइज़ के हैं। ओके, और जब हमारे पास सेम साइज़ के ट्रायंगल होते हैं तो हम उनको क्या बोलते हैं, हम उन्हें बोलते हैं कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स। ठीक है, तो आपके पास ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। तो नेक्स्ट अब हमारे पास यहाँ पे दो क्वेश्चंस हैं जिन्हें हमें वन बाय वन सॉल्व करना है। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले question number one. According to question number one, diagonal AC of a parallelogram ABCD bisects angle A. अब यहाँ पे देखो आपके पास ये जो फिगर है इसमें यहाँ पे रिप्रेजेंट भी किया हुआ है कि ए बी सी डी क्या है, एक पैरेललोग्राम है। क्लियर? तो सबसे पहले तो हम इसी का ही कॉन्सेप्ट ले लेते हैं कि A B C D is a parallelogram. Parallelogram को हम इस तरीके से भी लिखते हैं कि पैरेलल लाइंस बना देते हैं और फिर जी एम मतलब पैरेललोग्राम। तो अगर बच्चा ये पैरेललोग्राम है तो हमारे पास कॉन्सेप्ट क्या है कि इसके अपोजिट साइड्स कैसी हैं, इक्वल है। सो ए बी साइड जो है वो सी डी के इक्वल है, पहली बात। क्लियर? और इक्वल होने के साथ साथ क्या है, वो एक दूसरे के पैरेलल भी है। So A B side is parallel to C D, A B ये वाली साइड, ठीक है। एंड नेक्स्ट ऐसे ही अब हम देखते हैं ए डी साइड, तो हम यहाँ पर मेंशन करेंगे A D side is equal to B C, and ये जो आपके पास साइड्स हैं ये आपस में कैसी हैं, पैरेलल्स भी हैं। क्लियर? तो हमने यहाँ पे कॉन्सेप्ट ले लिया वन एंड टू, एक तो हमारे पास ये दोनों पॉइंट्स हो गए। नेक्स्ट यहाँ पे क्या है, diagonal A C bisects angle A. ये जो आपके पास डायगोनल है ये ए एंगल को यानी कि बाइसेक्ट कर रहा है, मतलब ये वाला पोर्शन ये वाला पोर्शन दोनों क्या है, इक्वल है। सो, हम इस पोर्शन का नेम लिख देते हैं, ये क्या है हमारे पास एंगल डी ए सी।
ओके, नेक्स्ट इसका नेम क्या है, बी ए सी। तो आपके पास डी ए सी जो एंगल है वो बी ए सी के इक्वल है, ये हमारा थर्ड पॉइंट है। और ये जो हमारे पास सारे के सारे पॉइंट्स हैं ये हमें कहाँ से मिले हैं, गिवन से, मतलब ये हमें गिवन है, इसके लिए हमने ज़्यादा दिमाग नहीं लगाया अभी तक। Now what, now what we have to prove, it bisects angle C also. जैसे ये ए सी डायगोनल ए एंगल को बाइसेक्ट करता है, ऐसे ही ये सी को भी बाइसेक्ट करता है, मतलब टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। तो अब यहाँ पर हमें मेंशन करेंगे क्या कि हमें यहाँ पे प्रूफ क्या करना है। तो प्रूफ that कि एंगल सी जो है वो बाइसेक्ट किया जा रहा है, that means यहाँ पे दो एंगल बनेंगे, एक तो ये डी सी ए और एक ये बी सी ए। हमें यहाँ पे प्रूव करना है D C A is equal to B C A, ये हमारा कॉन्सेप्ट है। क्लियर? तो चलिए अब हम अपना कॉन्सेप्ट जो है वो यूज़ करते हैं। सबसे पहले प्रूफ। तो अब हम यहाँ पे क्या देख पा रहे हैं कि ये जो भी हमारे पास पैरेललोग्राम है, इस पैरेललोग्राम में कॉन्सेप्ट क्या है, साइड्स तो पैरेलल हैं, और अगर साइड्स पैरेलल हैं तो हम उन्हीं को ही लेते हैं, ठीक है। Like we are taking these sides, A B sides और ये सी डी साइड, ये पैरेलल साइड्स हैं, और ये आपके पास एक तरीके से क्या है, ट्रांसवर्सल साइड है। तो हम यहाँ पर ये कॉन्सेप्ट देखते हैं कि ये वाला जो एंगल है वो इस वाले एंगल के इक्वल है, है ना। कैसे? क्योंकि ये क्या बन रहा है यहाँ पे, जेड बन रहा है। क्लियर? तो इस इन एंगल के नेम क्या है अब हमारे पास, अगर हम इस वाले एंगल को देखते हैं तो that is D और ये सी और ये क्या ए। सो आप यहाँ पे मेंशन करेंगे एंगल डी सी ए। ओके, और ये जो डी सी ए है ये यहाँ पे किसके इक्वल है बताइए। देखो डी सी ए आपके पास यहाँ से यहाँ तक है, और ये वाला एंगल कौन सा है, that is B A C, ये आपका इक्वल है बी ए सी के। ओके, और आप इसका क्या रीज़न दोगे कि ये हमारे पास कैसे हैं, यहाँ पे अल्टरनेट एंगल्स हैं। फाइन, अब ये दोनों तो अल्टरनेट एंगल्स हो गए हैं, क्या इसके अलावा कोई और भी एंगल्स हैं यहाँ पे? बिल्कुल हैं, और वो कौन से हैं? देखो वो आपके पास एक तो ये वाला एंगल है और एक ये वाला एंगल है, तो ये भी तो यहाँ पर क्या बन रहा है, जेड बन रहा है ना, लेकिन यहाँ पे जेड कौन से वाला बनेगा, ऐसे वाला नहीं बनेगा। अब अगर आपके पास यहाँ पे ये पैरेललोग्राम है तो अब आप इन दोनों साइड्स को पैरेलल लेके चल रहे हो। ओके, और ये जो दोनों साइड्स अगर आपके पास पैरेलल है तो मैं इनको इस तरीके से डार्क कर देती हूँ। ओके, और ये आपका डायगोनल, तो ये आपके पास जेड इस टाइप से बन रहा है। ओके, और ये जो जेड आपका इस टाइप से बन रहा है तो इनमें एंगल्स आपका एक ये वाला और एक ये वाला, तो ये दोनों इक्वल है। सो आप इनका नेम दीजिए। ये वाला जो एंगल है इसका क्या नेम है, यहाँ से देखो D A C, so angle D A C, और सेकंड वाले एंगल का क्या नेम है, बी सी ए।
ओके, ये भी आपके पास क्या है, अल्टरनेट एंगल्स है। क्लियर हुआ। अब उसके साथ साथ आपने देख लिया कि यहाँ पे दो दो एंगल्स तो आपने इक्वल प्रूव कर दिया है, लेकिन अगर कोई हम और कॉन्सेप्ट देखें तो क्या हमने ये देखा था कि इक्वेशन नंबर थ्री देखो, इक्वेशन नंबर थ्री क्या कहती है कि D A C is equal to B A C. Okay, ये आपका कहाँ से मिला, फ्रॉम इक्वेशन नंबर थ्री। अब ये जो भी हमारे पास इक्वेशंस मिली हैं हम एक बार इनको ना कंपेयर करके देखते हैं। तो जब हम इनको कंपेयर करते हैं तो हमारे पास क्या मिलता है, देखो सबसे पहले हम ये वाली इक्वेशन लेकर चलते हैं डी सी ए, इसको कंपेयर करते हैं। ओके, तो यहाँ हम लिखते हैं ऑन कंपैरिजन। चलो कंपेयर करो तो आप फर्स्ट वाला जो देख रहे हो वो है एंगल डी सी ए, किसके इक्वल है वो, that is equal to B A C. Okay, but B A C, ये बी ए सी ये कहाँ पे है, देखो इन तीनों इक्वेशंस में ये यहाँ है बी ए सी, और ये किसके इक्वल है, that is equal to D A C. Concept मिल रहा है ना, समझ रहे हो ना, देखो ध्यान से एक बार और। आपके अकॉर्डिंग आपने लिया डी सी ए और डी सी ए किसके इक्वल है, बी ए सी के, तो आपने लिखा बी ए सी, बट ये बी ए सी तो ये यहाँ पे है और ये बी ए सी किसके इक्वल है, that is equal to D A C. So आप यहाँ पर लिखेंगे this is equal to angle D A C, और फिर उसके बाद ये डी ए सी कहाँ है, ये यहाँ पे है। सो और ये डी ए सी किसके इक्वल है, that is equal to angle B C A. तो मीनिंग ये हुआ कि जितने भी ये यहाँ पे एंगल्स बन रहे थे ये चारों के चारों एंगल्स आपस में कैसे हो जाते हैं, इक्वल हो जाते हैं। और ये चारों एंगल्स आपके पास इक्वल हो जाते हैं तो हम ये मेंशन कर सकते हैं क्या कि ये वाला जो एंगल है और ये वाला एंगल ये भी आपस में कैसा है, इक्वल है, क्योंकि आपके पास ये चारों इक्वल है। सो आप मेंशन करेंगे ये वाला एंगल कौन सा है, D C A, angle D C A, और नेक्स्ट आपके पास ये वाला एंगल कौन सा, डी बी सी ए वाला, ठीक है, बी सी ए, ये भी कैसा हो गया है, इक्वल हो गया है। ओके, कहाँ से आया, फ्रॉम इक्वेशन नंबर फोर से, फ्रॉम इक्वेशन नंबर फोर। अब आप देखो आपको क्या प्रूव करना था, ये देखो जरा, angle D C A is equal to angle B C A. So we can say that A C bisects angle C also, ये सी को भी बाइसेक्ट करता है। क्लियर हुआ, कॉन्सेप्ट क्लियर, समझ में आ गया। तो आपका जो फर्स्ट पॉइंट है वो तो यहाँ पे प्रूव हो जाता है। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं सेकंड कॉन्सेप्ट की। तो सेकंड कॉन्सेप्ट में आपको क्या करना है, इस पैरेललोग्राम को रोम्बस प्रूव करना है। रोम्बस that mean जिसकी चारों साइड्स आपस में कैसी होती हैं, इक्वल होती हैं। तो हम चारों साइड्स को लेते हुए चलते हैं। ओके, तो अब आप यहाँ पे देखिए कि ये जो आपके पास पैरेललोग्राम है, इसमें हमने देखा कि जितने भी हमारे पास एंगल्स बन रहे थे, चारों के चारों एंगल, ये, ये, ये और ये, चारों एंगल्स आपस में कैसे हैं, इक्वल है, होते हैं ना। तो एक काम करते हैं, हम पहले ना ये जो अपर वाले हैं जिनको मैं यहाँ पे डबल किया हुआ है, इनको लेके चल रही हूँ। तो ये कौन कौन से एंगल हैं, एंगल डी ए सी, ये सेकंड पार्ट प्रूव कर रही हूँ मैं आपको फर्स्ट क्वेश्चन का। तो एंगल डी ए सी किसके इक्वल है, एंगल डी सी ए के, है ना, इक्वल है। ओके, अगर ये आपके पास इक्वल है ये दोनों एंगल्स, तो आप देखो इनके अपोजिट साइड ये वाली और इसके अपोजिट साइड ये वाली, ये साइड्स कैसी होंगी बताइए, ये साइड्स भी कैसी होंगी, इक्वल होगी। ओके, तो ए डी साइड इक्वल है किसके, डी सी के। ओके, तो आप इसका रीज़न यहाँ पर क्या मेंशन करेंगे कि these are sides opposite to equal angles, और जो भी हमारे पास ऐसी साइड्स होती हैं वो हमारे लिए कैसी होती हैं, इक्वल होती हैं। तो ये साइड भी हमारे पास इक्वल हो गई है। ओके, सिमिलरली अगर अब हमने बात की थी अपर वाले एंगल्स की, अब हम लोअर वाले एंगल को लें। लोअर वाला एंगल एक तो ये वाला और एक ये वाला, तो इनके नेम क्या है, क्या नेम है इनके, देखो बी ए सी और उसका B C A. So angle B A C that is equal to angle B C A. Okay, और जब ये दोनों एंगल्स इक्वल है तो इनके अपोजिट साइड कौन सी है, देखो बी ए सी, इस वाले एंगल के अपोजिट साइड कौन सी है, बी सी, और इस वाले एंगल के अपोजिट साइड कौन सी है, A B. So we can say that B C is equal to A B. Okay, तो आपने यहाँ पर भी यही रीज़न मेंशन कर दिया है, side opposite to equal angles are equal, कि जो भी हमारे पास ऐसी साइड्स होती हैं वो आपस में कैसी होती हैं, इक्वल होती हैं। अब ज़रा आप अपने पुराने वाले कॉन्सेप्ट को देखो, इसमें क्या है, पुराने वाले कॉन्सेप्ट में हम यहाँ पर देख पाते हैं कि ए बी साइड जो है वो सी डी के इक्वल है और ए डी साइड किसके इक्वल है, बी सी के। तो हम यहाँ पर मेंशन करते हैं but A B side is equal to C D and A D side is equal to B C. और ये हमें कहाँ से मिला, ये हमें मिला है from equation number one and two से, जो हमने पहले मेंशन किया था। देखिए यहाँ पे ज़रा, ये देखिए from equation number one and two. तो अब आपके पास यहाँ पे कॉन्सेप्ट है, हम यहाँ पे क्या करते हैं कि कंपैरिजन कर देते हैं। ओके, जो भी हमारे पास यहाँ डाटा है हम उन सब का कंपैरिजन करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं A B equals to C D, जो हमें यहाँ पे है ना, जो कॉन्सेप्ट है हमारे पास उन्हीं से।
ए बी साइड किसके इक्वल है? सी डी के। बट सी डी साइड आप देखिए जो आप यहाँ पे कॉन्सेप्ट यूज़ कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग ये सी डी साइड ये किसके इक्वल है? That is equal to A D. So आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं कि ये आपके पास इक्वल है किसके? ए डी के। क्लियर। अब ऐसे ही आप देखो ए डी, ए डी ये जो साइड है आपके पास ए डी ये किसके इक्वल है? That is equal to B C, ये वाला पॉइंट। सो आप यहाँ पर मेंशन करेंगे, यहाँ से देखो A D is equal to B C है ही, तो A D that is equal to B C. तो आपके पास जितनी भी साइड्स हैं चारों की चारों साइड्स आपके पास क्या हो जाती हैं? इक्वल हो जाती हैं। सो, अगर आपके पास ये कॉन्सेप्ट इक्वल हो जाता है then you can write that A B C D is rhombus, और यही आपको क्या करना था? प्रूव करना था। Okay, hence proved. अब इसके बाद आपके पास यहाँ पे है क्वेश्चन नंबर सेकेंड, और क्वेश्चन नंबर सेकेंड में आपके पास कॉन्सेप्ट क्या है? Prove that a diagonal of a parallelogram divides it into two congruent triangles. तो आप सबसे पहले क्या कीजिए, एक पैरेललोग्राम ले लीजिए। ओके, ये पैरेललोग्राम है, हम इसको नेम दे देते हैं ए बी सी डी, और यहाँ पे ये क्या है आपके पास, इसका डायगोनल है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं कि गिवन पॉइंट क्या है। तो आपके पास क्या है गिवन पॉइंट? पहला point A B C D is a parallelogram. Okay, next आपके पास है कि ए सी जो है वो क्या है, दैट इज़ ए डायगोनल। तो अब बच्चा ये पैरेललोग्राम है तो इसके जो साइड्स हैं अपोजिट साइड्स यानी कि ए बी साइड ये किसके इक्वल है, that is equal to C D. Okay, and ये वाली जो साइड है ए डी ये किसके इक्वल है, बी सी के। ओके, तो ये कॉन्सेप्ट हमारे पास गिवन है। नाउ अब हम अपना कॉन्सेप्ट जो है वो प्रूव करना स्टार्ट करते हैं कि हमें सबसे पहले पॉइंट की प्रूव क्या करना है। हमें ये प्रूव करना है कि ये जो भी डायगोनल है ए सी ये क्या करता है, divides it into two congruent triangles. यानी कि यहाँ पर ये जो भी आपके पास ट्रायंगल बन रहे हैं, कौन कौन से ट्रायंगल आपके पास बन रहे हैं, वन एंड टू। तो ये वन एंड टू जो आपके पास ट्रायंगल है ये दोनों कैसे होने चाहिए, आपके पास कॉन्ग्रेंट होने चाहिए। So triangle A D C must be congruent to triangle A B C, ये आपको प्रूव करना है। ओके, तो इसको जब हम प्रूव करना स्टार्ट करते हैं तो हम सबसे पहले देखते हैं इसका प्रूफ। प्रूफ में हम यहाँ पर मेंशन करते हैं in triangle A D C and triangle A B C, दोनों ट्रायंगल्स को लेकर चलते हैं। ओके, तो ट्रायंगल आप यहाँ पे लीजिए पहले A D C. A D C triangle में आपके पास एक तो ये साइड है ए डी है ना, लेकिन आपको तो ये पता है कि ए डी साइड किसके इक्वल है, बी सी के, और बी सी साइड आपके पास दूसरे वाले ट्रायंगल में है। सो आप यहाँ पर मेंशन करेंगे A D is equal to B C. कैसे, गिवन है भाई, है ना। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए इस ट्रायंगल में एक ये साइड है डी सी, और ये डी सी साइड किसके इक्वल है, that is equal to A B.
So D C is equal to A B, और ये भी हमारे पास क्या है, गिवन है। ओके, तो दो साइड्स तो हो गई है। अब बात करते हैं हम थर्ड साइड की। थर्ड साइड कौन सी है, ए सी। तो ये ए सी साइड जो है आपके पास, आप देख रहे हैं कि ये दोनों ट्रायंगल्स को कनेक्ट कर रही है। दैट मीन्स ये आपके पास इस अपर ट्रायंगल में भी है और इस लोअर ट्रायंगल में भी है। सो, हम यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं क्या, A C side is equal to A C, that is common side. ये हमारे पास कॉमन साइड है। तो इट मीन्स आपके पास तीनों साइड्स कैसी हो गई हैं, इक्वल हो गई हैं। और जब आपके पास तीनों साइड्स जो हैं वो इक्वल हो जाती है तो आप क्या कहते हैं कि आपके पास जो ट्रायंगल है वो दोनों कैसे हैं, कॉन्ग्रेंट है। So triangle A B C is congruent to triangle A D C. और यहाँ पे आपने कौन सा कॉन्सेप्ट यूज़ किया हुआ है, एस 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 का। ओके, यानी कि साइड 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 का। सो आप यहाँ पर मेंशन करेंगे बाई एस एस एस। सो आपने ये दोनों ट्रायंगल्स जो हैं यहाँ पे प्रूव कर दिए हैं। क्लियर? सो ये आपका कॉन्सेप्ट कंप्लीट हो जाता है और आपकी worksheet भी कंप्लीट हो जाती है। Thank you for watching my channel.